और वह सबहत कोई हसी मजाख नहीं है कुछ दीन ऐसे होते हैं जो हमें याद रखने चाहिए 31 अक्टूबर 1875 को सरदार बल्लब भाई पटेल का जन्वा आजार रेचाणक को जिस तरह के से एंसेंट इंडियन का निर्माता माना जाता है उसी तरह के सरदार पटेल आधुनी भारत के निर्माता माने जाते हैं 600 से अधिक प्रिंसली अस्टेट को उन्होंने इकठा करके मर्ज करके आज का जो भारत देख रहे हैं वह सामने आया था उसी दिन को महत्वपुन बनाने के लिए 2014 में भारत सरकार के परधान मंत्री मोडी ने इसे रास्टिये एकता दिवस के रूप में मनाने का निर्ने लिया और वही दिन आज हम लोगों प्लक्च यहां प्रस्तुत हैं सपत लेने के लिए प्लेज लेने के लिए मैं सत्य निश्टा से सपत लेता हूँ कि मैं भारत रास्ट की एकता अखंडता और सुरक्षा को बनाए रखने के लिए स्वैम को समर्फित करूँगा और अपने देश वासियों के बीच यह संदेश फैलाने का भी भरसक परित्न करूँगा मैं यह सपत अपने देश की एकता की भावना से ले रहा हूँ जिसे सर्दार बल्लब भाई पटेल की दूर दर्शिता एवं कार्यों दौरा संभब बनाया जा सका मैं अपने देश क्यांत्रिक सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए अपना योगदान करने का भी सत्य निष्ठा से संकल करका हूँ स्थानलोगए स्थानलोगए लुकत पुर में पूली «जुट पर बलागंज़।» कर दो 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 कर, कर दो भ। कर दे नंग कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो